साथियों, आपने chatgpt का नाम तो ज़रूर सुना होगा। हमने उसके ऊपर ऑलरेडी दो वीडियो पहले बनाए हैं। chatgpt एक एआई बेस्ड प्रोग्राम है जो कि हमारी रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो हम उससे पूछना चाहें, जो सर्च करना चाहें, उसका बहुत ही बेहतरीन ढंग से हमको आंसर दे देता है। और जब chatgpt आया था तो सभी लोग कहने लगे थे कि अब गूगल के दिन लग गए, लेकिन गूगल के दिन कभी नहीं लगने वाले हैं। गूगल ने भी अपना एक एआई प्रोग्राम लॉन्च किया है जिसका नाम है बार्ड। अब बार्ड क्या काम करता है, क्या chatgpt से बेटर है? तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि बार्ड chatgpt से काफ़ी ज़्यादा एडवांस है। उसमें हम chatgpt के अलावा भी बहुत सारा काम कर सकते हैं। क्या क्या हम अलग काम कर सकते हैं, कैसे हम बार्ड का यूज़ करेंगे, ये सारा हम प्रैक्टिकली जानते हैं इस वीडियो में, तो इसमें तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है Manoj kumar और आप देख रहे हैं अपना टेक्निकल चैनल computer guruji. तो चलिए सीख लेते हैं। देखिए, google bard को यूज़ करने के लिए सबसे पहले आप अपने ब्राउज़र में टाइप करें google bard, ठीक है। यहाँ पे आपको मिल रहा होगा देखो बार्ड, जिसकी वेबसाइट है H T T P bard dot Google dot com, ठीक है। ये ऊपर वाली वही वेबसाइट है, ये भी वही वेबसाइट है, दोनों में से किसी भी लिंक पे क्लिक कर सकते हैं, हम मेन वेबसाइट के ऊपर पहुँच जाएंगे। आप अपने किसी भी गूगल अकाउंट से साइन इन कर लें, या आपके पास गूगल अकाउंट नहीं है तो आप पहले साइन अप करें, गूगल अकाउंट बनाएं, एक जीमेल आईडी हो और उसके ज़रिए यहाँ पे साइन इन करा लें। तो मैं साइन इन करा लेता हूँ। तो मैंने साइन इन करा लिया है और अब ये कह रहा है यहाँ पे देखो ट्राई बार्ड, यानी कि ट्राई, हमने ट्राई करना है बार्ड के ऊपर। लेकिन इससे पहले आप थोड़ा सा ऊपर नज़र डालें, यहाँ पे लिखा हुआ है देखो बार्ड एक्सपेरिमेंट। अभी ये एक्सपेरिमेंट बेस पे है, यानी कि ट्रायल वर्जन पे है। इसकी आगे धीरे धीरे अपडेट आती रहेंगी और वो आपको कैसे मिलेंगे अपडेट वो भी मैं बताऊंगा, और साथ साथ हम भी बीच बीच में आपको इसकी अपडेट से अवगत कराते रहेंगे। तो सीधा हम ट्राई बार्ड पे यहाँ पे क्लिक कराते हैं। तो कुछ टर्म पॉलिसी है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा नो thanks, आप टर्म पॉलिसी एक्सेप्ट करना चाहते हैं, नहीं करना चाहते हैं। मोर ऑप्शन, हम यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो लास्ट में पहुँचते देखो ये ऑटोमेटिक हो जाता है I agree. Term condition को हम एग्री करा लेंगे यहाँ से। फिर से देखो आपके पास खुल रहा है बार्ड is an experiment, है ना, ये मैं ब्राड बोल रहा हूँ, बार्ड है। इसमें नीचे आप देखोगे कि आपके पास जितनी भी अपडेट होंगी बार्ड से संबंधित, क्या आप उनको अपने मेल के ऊपर चाहेंगे? यदि आप चाहते हैं कि आपको सारी अपडेट्स मेल पे मिलती रहें तो आप यहाँ पे चेक करा लें, वरना इसको अनचेक रहने दें और कंटिन्यू करा लें। तो आपके पास एक इंटरफेस खुल के आएगा यहाँ पे बार्ड के लिए, ठीक है। बार्ड स्पीक्स मैनी लैंग्वेज। अब देखो यहाँ पे क्या क्या एडवांटेज है। chatgpt वाला काम तो सारा यहाँ पे है ही है, उसके अलावा क्या क्या नए फीचर्स और नए ऑप्शन हैं। यहाँ पे हम सर्च करा सकते हैं।
कोई भी हमने चैट करनी है किसी प्रकार की, कोई हमने स्क्रिप्ट लिखवानी है, कोई हमने ऐसे कोई क्वेश्चन पूछना है, वो सारे हम पूछ सकते हैं जैसे chatgpt में करते हैं। इसके अलावा हम इसकी थीम चेंज करना चाहें, यहाँ पे मैं इसकी थीम चेंज कराऊँ तो देखो सेटिंग में चले जाएंगे, यहाँ पे आपको मिल रहा है यूज़ डार्क थीम। यदि आप डार्क थीम यूज़ करना चाहते हैं तो डार्क थीम ले सकते हैं और लाइट थीम यूज़ करना चाहें तो आप लाइट थीम ले सकते हैं। इसके अलावा आप अपनी जो भी चैटिंग है आपकी, जो भी आप काम कर रहे हैं उसको आप पब्लिक भी करा सकते हैं, यहाँ से लिंक कॉपी करा के और शेयर कर सकते हैं कहीं भी। तो मैं इसकी थीम लाइट थीम यूज़ कर लेता हूँ, अच्छा सा आपको भी नज़र आ जाएगा। और कोई भी क्वेश्चन यहाँ पे थोपते हैं हम इसको। अब मान लीजिए हम कोई भी एक सिंपल ईमेल करना चाह रहे हैं, हम थैंक यू ईमेल करना चाह रहे हैं, तो यहाँ पे मैं लिखूँ कि थैंक यू मेल, तो सीधा मैंने देखो यहाँ से पहले लिखा है, मैंने पेस्ट करा लिया और यहाँ से हम इसको सर्च कराएंगे। तो पहला तो आप चेंजमेंट देखोगे chatgpt के अंदर वो एक एक लाइन टाइप करता है, जबकि यहाँ पे देखो ये उसको अभी सर्च करा रहा है और वो सर्च करा के जो भी हमने इससे क्वेश्चन पूछा है वो पूरा एक बार में पेस्ट करा देता है। पूरा हमने आ गया हमारे पास जो भी थैंक यू मेल है इसने हमको लिख के दे दी पूरी स्क्रिप्ट। इसके अंदर हम बहुत सारी लैंग्वेज यूज़ कर सकते हैं, यहाँ की हम अप टू फोर्टी इंडियन लैंग्वेज का भी यूज़ कर सकते हैं। अंतर एक और बताता हूँ। अब मान लीजिए हमने इसको हिंदी में चाहिए होता है तो हम क्या करते हैं, हम फिर से यहाँ पे क्वेश्चन पूछेंगे दोबारा से, लेकिन इधर एडिट का ऑप्शन भी है। ये देखो हमारा क्वेश्चन था, इसी में हम एडिट करना चाहें तो यहाँ पे क्लिक करा के अपने क्वेश्चन में फिर से एडिट करा सकते हैं। मैं यहाँ पे लिख दूंगा इन हिंदी और फिर से सर्च करा दूंगा। तो हमको दोबारा से सर्च कराने की ज़रूरत नहीं है, पूरा बड़ा क्वेश्चन हमको यहाँ पे दोबारा से टाइप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम उसी में एडिट कर सकते हैं। तो ले लीजिए आप, तो लीजिए हमारे पास हिंदी में पूरी मेल टाइप करके इसने दे दी है। या फिर मैं यहाँ पे कोई मैथ का क्वेश्चन सुनाता हूँ आपको, मैं पूरा यहाँ पे टाइप करूँ एक क्वेश्चन पूरा हिंदी में मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया। देखो मेरे पास 480 टॉफ़ियाँ हैं, मैं हर मिनट में देखो ये मैं हो गया, इसको मैं मई हो गया, मैं कराता हूँ, मैं हर सात मिनट में तीन टॉफ़ी खाता हूँ, तो मुझे सारी टॉफ़ियाँ खाने में कितना समय लगेगा। मैंने पूरा हिंदी में टाइप किया है, सर्च करा देते हैं इसको, ये हमको क्या आंसर देगा। तो थोड़ा सा समय लेता है बिल्कुल ज़रा सा, और ये हमको आंसर मिल गया। ये कह रहा आपको सारे टॉफ़ियाँ खाने में 480 डिवाइड बाय थ्री एक सौ साठ मिनट लगेंगे। क्यों? क्योंकि भाई देखो बता रहा है क्योंकि आप हर सात मिनट में तीन टॉफ़ी खाते हैं, इसलिए आपको 160 मिनट में 160 गुणा तीन बराबर 480 टॉफ़ियाँ होनी चाहिए। इस चीज़ को यदि हम पढ़ नहीं रहे, हमने सुनना है, तो देखो यहाँ पे ऑप्शन है सुनने के लिए भी।
आपको सारी टॉफियाँ खाने में 480 डिवाइडेड बाय 3 इक्वल्स 160 मिनट लगेंगे। क्योंकि आप हर सात मिनट में तीन टॉफी खाते हैं, इसलिए आपको 160 मिनट में 160 टाइम्स 3 इक्वल्स 480 टॉफी खाने में सक्षम होना चाहिए।
तो सुन पा रहे हैं ना, इसको मैं पॉज करा देता हूँ। अब यदि हमको ये ड्राफ्ट पसंद नहीं आया, हमको कोई दूसरा ड्राफ्ट चाहिए, तब देखो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है व्यू अदर ड्राफ्ट्स, यानी कि हम इसी आंसर का दूसरा ड्राफ्ट भी सकते हैं। इस प्रकार से देखें या हमको ये ड्राफ्ट चाहिए तो यहाँ पे क्लिक कराएंगे तो देखो अब हमारे पास ये वाला ड्राफ्ट आ गया। यहाँ पे ये कह रहा है एक टॉफ़ी खाने में सात मिनट, तीन टॉफ़ी खाने में दो पॉइंट तीन तीन मिनट लगते हैं, चार सौ अस्सी टॉफ़ियाँ खाने में चार सौ अस्सी toffee multiply two point three three minute, total इतने मिनट हमको लगे, लगभग अट्ठारह घंटे उनतालीस मिनट लगेंगे हमको चार सौ अस्सी टॉफ़ियाँ खाने में। इसको भी सुन सकते हैं, डायरेक्ट मैं यहाँ से क्लिक कराऊंगा और इसको भी हम यहाँ पे सुन पाएंगे।
एक टॉफी खाने में सात मिनट, तीन टॉफी इक्वल्स दो दशमलव तीन तीन मिनट लगते हैं।
ये यहाँ पे ये पूरा ड्राफ्ट सुनाएगा हमको।
480 टॉफियाँ खाने में 480 टॉफी तारांकन दो दशमलव तीन तीन मिनट, टॉफी इक्वल्स एक हजार एक सौ उन्नीस दशमलव।
तो रोकता हूँ मैं इसको। यहाँ पे पूरी गणना किस प्रकार से हमने इसने गणना करी है और हम किस प्रकार से करेंगे, इससे हमको सीखने को भी मिलता है, है ना। उससे कुछ अलग और भी अलग देखिए, यदि हम टाइप करना नहीं चाह रहे हैं, हम यहाँ पे बोल के भी कह सकते हैं इसको। तो मैं माइक अपना ऑन करा लेता हूँ और अब मैं यहाँ से माइक को यहाँ से क्लिक करेंगे तो अभी देखिए मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और क्लिक करते ही मैं बोलना स्टार्ट करूँगा। ठीक है, मैं यहाँ पे क्लिक कराता हूँ, what is pandas in Python, देखो, और इस वर्ड को अब मैं सर्च करा दूँ। अब देखो यहाँ पे पांडाज बता देगा हमको कि पाइथन में पांडाज क्या होता है। आप हिंदी में टाइप करना चाहते हैं, हिंदी में टाइप कर सकते हैं। कोई अदर लैंग्वेज में आप बोल के सर्च कराना चाह रहे हैं या चैट कराना चाह रहे हैं तो अदर लैंग्वेज में कर सकते हैं। देखो यहाँ पे रिजल्ट हमारे पास सामने। तो ये बहुत सारी एडवांटेज है यहाँ पे google bard एआई के अंदर, जो कि chatgpt में नहीं है। आगे पता नहीं अपडेट हो जाए, लेकिन जब तक अपडेट होंगी वहाँ पे तो google bard और भी ज़्यादा अपडेट हो चुका होगा। यहाँ पे हम पिक्चर भी अपलोड करा सकते हैं, पिक्चर से सर्च करा सकते हैं। तो इस प्रकार की बहुत सारी एडवांटेज हैं। आपने यहाँ पे देखा कितनी एडवांटेज हैं। हम यहाँ पे इसकी अपडेट चेक करना चाहेंगे, अपडेट चेक करा सकते हैं, या फिर आपने चेक किया स्टार्टिंग में मेल के ऊपर, तो आपके पास मेल पर भी इसकी डे बाय डे अपडेट मिलती रहेंगी और हम भी आपके पास इसकी नई नई अपडेट लेके आते रहेंगे। या फिर और कुछ सर्च करना चाहते हैं तो देखो फिर से मैं यहाँ पे रन कराता हूँ, please write an essay on cow, search करा देते हैं यहाँ पे हम। तो हमने यहाँ पे लिखवाया इससे कि काऊ पे एक ऐसे लिख के बताए हमको, यहाँ पे नहीं आया, फिर से बोलते हैं इसको हम, देखो आ गया, इसने सर्च करा लिया ना। या फिर हम इसको हिंदी में बताना चाहें तो हिंदी में कर सकते हैं। Write an essay on cow in Hindi, search करा देंगे। यहाँ पे सर्च करा रहा होगा ये, कहीं पे ऊपर देखते हैं या फिर नीचे कहीं पे हमने लास्ट में किया है तो लास्ट में हमको सर्चिंग मिल जाएगी। यहाँ पे देखो ये सर्च करा दिया इसने। तो ऐसे हिंदी में या इंग्लिश में या कोई और अदर अपनी मदर टंग के अंदर हम यहाँ पे आराम से चैटिंग कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा एआई टूल है। तो मुझे तो भाई chatgpt से थोड़ा सा अच्छा लगा, आसान लगा। आपको कैसा लगा ये हमें कमेंट्स में लिख के बताएं। ओके, I hope video आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहे। हमारे वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, मैं लाइक करें, और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें।